श्रीरा देरा थे भक्तों मैं चर्चा कर रहा था रसो पासना की रसो पासना अर्था रस वाली उपासना और मैं पहले आपको बता चुका हूँ शांत रस, दास्य रस, सक्य रस, वात्सल्य रस, माधोरी रस ये सभी रस अर्थाच प्रीती के स्वरूप हैं जिनके संबंद से भगवान से प्रेम होता है और प्रेम की कारण सहज ही सेवा का भाव होता है और उसी सेवा के भाव को उसी प्रेम को देख करके वगवान भी आनन्दित होकर लीला करते रहते हैं और लीला में अपने भक्त को भी सामल करके रहते हैं मैं आप से पहले ही प्रार्थना कर चुका हूँ कि मेरी द्रिष्टी में इन में से कोई छोटा बड़ा भाव नहीं है क्योंकि मैंने देखा है शास्त्रों के माध्यम से कि भगवान इन सभी भावों का महान महान प्रेम के साथ आधर करते हैं अब आप मेरी द्रिष्टी में जो है उसको समझने की कोशिश करिए दास से भाव में श्री हर्मांदी हैं अब आप गोपी को सबसे मुच्चा मानेंगे माधुरी भाव को तो उस द्रिष्टी से दास से भाव बहुत छोटा हो गया माधुरी से छोटा हुआ हूँ वाटसल्य वाटसल्य से छोटा हुआ हुआ सख्य को शोटा दास हुआ लेकिन इडी ऐसी बात होती भक्तों तो हनुमान जी को भगवान श्री रामि नहीं करते हुआ है सुनु कपी तो हे उरिन मेनाही हे कपी हे अनमान जी मैं आप से उरण नहीं हो सकता हूं इतना ज़्यादा आपने अपने सेवा और भाव से मेरे उपर दिन चड़ा दिया है कि मैं उरण हो ही नहीं सकता हूं तो दाश्ची भाव की बात मैंने का है और श्रीव जी की तो सिधा प्रभु पुजा कर दे जो शान तरस में प्रसुद्धन और जो सक्के भाव है वक्तों यह जो उसको आप सामान ने मानेंगे तो मैं आपको सुधार्शन सिंह्ग चक्रजी महराज की जरिता उली सुना चुका हूं जिसमें चक्रजी अपने को सक्के भाव में इस्थी तो बड़ा मानते है और कृष्ण को कनू कहके अपने छोटा मानते अपने ते और श्री हन्मान साथ पोद्दार जी महराज और श्री राधा भबा हट करते हैं कि चलो हमारे साथ बर्साना चलो तो उनका प्रेम हाट देखकर साथ में चले तो जाते हैं वो बर्साना लेकिन गारी से नहीं उतरते हैं कि मैं कि शोरी के मंदिर नहीं जाओगा कि शोरी के मंदिर जाने पर उसको जेट जी को आया हुआ देखकर बहुत संकोच लगेगा परदा करेगी शरम लगेगी कि ये जेट जी आ जाए हुए मेरे हाँ इसलिए मैं मंदिर मने जाओगा और मंदिर मने जाने पर भी राधा राणी ने अपने उसी परवत से जिस पर मंदिर है ऐसा दर्शन दिया था वक्तों कि गाड़ी में बैठे हुए चक्रजी को काँच खोल करके जो परवत की ओर देख रहे थे इसी भाव से देख रहे थे कि मेरी कनू की प्रिया कनू अर्थात मेरे कृष्ण की प्रिया राधा इसी परवत पर रहती है और ऐसी जिस्टी से जब देख रहे थे तो कि शोरी जी अर्थात राधार आनी प्रकट होकर के दर्शन दिया था आधा घूंगट करके सिर जुका करके हाज जोड करके जेट जी को प्रणाम किया था और भाव से भरे हुए श्री सुदर्शन सिंग चक्र जी अपने को जेट जी मान करके दोनों हाथ उटा के आशिरवाद दिये थे सदा सुखी रहो किशोरी लाली सदा खुश रहो प्रसंद रहो बेटा अब आप ये समझे कि जिस्टक के भाव कैसे छोटा माना जा सकता जहां किशोरी जी प्रणाम कर रही है हैं जेट जी को आधर दे रही है है भर पूर प्रसाथ भेजा था वह सुखधे में आपको सिसु दर्शन स शिंग चक्र जी की चरिटाहल में सुना चुका हूँ तो शांतरस भी छोटा नहीं है शिव जी को भी भगवान प्रणाम करते हैं और शिव जी भार-भार दर्शन करने के लिए आते हैं और दासरस में हनुमान जी से काते हैं कि सुनक पितों उरिन मेना ही और सक्षरस में अपने दाओ की आज्या मानते हैं और दाओ बड़ा होने पर भी अपने कनईया के सुख की चिंता करता रहता है सदा यही ख्याल रहता है कि मेरे कनईया को किसी प्रकार के कश्ट न हो इसकी जो कीर्थी है उसमें किसी प्रकार की कमी न आ जाए इसी भाव से कभी प्यार से डांट भी देते हैं दाओ जी लेकिन जो मैं दाओ जी का स्वरूप आपको सुना रहा था उसमें तो आपने यह सुना था कि दाओ जी छोटे से हैं और लाला अर्था क्रिष्ण वो भी छोटा चाहिए और क्रिष्ण कितना चोटा है कि पालने में लेठा हुआ पलने में लेठा हुआ और आप पिछले द्रेष्ण में पहुंचिये जो मैं आपको सुना चुका हूं कि वो छोटा से दाओ जो है नहीं कपड़ा नहीं पहिना है और वो बिलकुल पलने में जिसमें क्रिष्ण है उनके मुख की तरफ मुख धुकाये हुए और कह रहा है कि मैं तो खेलता हूं मैं चलता हूं तो चलता नहीं खेलता नहीं उठ तल उठ चल अब चल नहीं बोल प बोलते हैं उर्तल और अच्यंत सुकोमर लाला अर्थात कृष्णा अच्यंत सुकोमर है दूद के फेंडे से सफेद सुन्दर से मुलायम से विस्तर पर लिटे हुए पलने में अपने छोटे-छोटे चर्मों से शरीर पर पड़ा हुआ जीना सब पीतांबर चर्नों की तरफ धकेल दिया और बार बार चर्न उचाल रहा है और दोनों नने नने हाथ उचा रहा है खुश हो करके क्योंकि दाहुजी अपना सिर जुकायोगी खड़े है ना पलना पकड़के अभी तो दांत भी नहीं है लाला के मुह में तो दन तहीन चोटा सा मुख बार बार खोल कर दिलक रहा है और देख रहा है इस तरदिश्की से दाव के भाल पर लगी कजल बिंदु को क्योंकि दाव के भाल अर्थात ललाट पर मस्तक पर जो मैया ने एक काजल के छटों से बिंदु लगाया है ना इसको नजर ने लगे तो दोनों हा दोनों हाथों से दाव के ललाट में लगे हुए काजल के नन्ने से बिंदु को पकड़ना चाहता है बार बार दोनों हाथ चला रहा है और दाव के माथे में लगे हुए काजल के बिंदु को पकड़ने की कोशिच कर रहा है तो और जुग गया दाव और जुग करके पलने म का तल तल और था जब तू चल यहां खेलने से नहीं काम चलेगा निकल बाहर निकल और उसका मुख छोटे भाई के मुख के पास आ गया है बिल्कुर नन्य कोमल शाम के कर कभी उसके नेत्र कभी भाल कभी नासिका छूते हैं और कभी अलकों में वे पतली उंगलियां उलजती किलक रहा है वो सुकमार चोटा चाव और ये मुख ये कजल बिंदू उसके इतने पास आ गया है उसके लिए वो बिंदू भी हाथ में लेने योग कोई बस्तुई है क्योंकि लाला पे तो बहुत छोटा है ना पलने में लेटा हुआ और दाव अपन पलने को पकड़ा कि लगा उसके हाथा प्तुप और बादू कूस अभी उसके हाथ ठीदू कर नहीं है चोटा हुआ है तो उसकी नभी жд Ariya आप बस्तुथा भी नहीं पाती है बस कोशिश में लगा हुआ है और भक्तों तब तक लाला के हाथ में दाव के जो अलके है ना मतलब बाल है जो कुमल-कुमल जो केश है शिर के बस वो मुठी में आ गए लाला के और भर मुठी पकड़ लिया बड़े भाई की अलके मुठी में आ गए अब उनी को खींच रहा है खींच रहा है और दाव सिर जुकाए जा रहा है जुकाए जा रहा है कि मेरे बाल खींच रहा है चलो उसको खींचने दो अहांसरा दाव हांसरा खूब की लग रहा है यह खींच रहा है मेरे बाल खींच र normore और दोनों क обяз रहे हमाराज दोनों हस रहे हैं बाला केंश खीन्ट केश रहे हैं और दाओ खेचवा के मेंश रहे हैं अ क्यों दादा केस खीन्चता है महिया ने हस करके दाओ की यलके अपने लाला की मुठ्व कहोड़ा दी, क्योंकि लाला ने बहुत कस के केस पकड़ा था, तो दाओ छुड़ा यह नहीं पा रहा था, तो मैया हनस करके दाओ की हलके लाला की मुठी थोड़ा सा खोल करके जोड़ा दिन नहीं फिर दाउ हंसने लगा, ताया, मेरे केस खिंचता है, उट, ये केस खिंचे या नाक नोचे, है बहुत प्रिये, दाउ इसके साथ खेलना चाहता है, इसे छोड़ कर करके कहीं जाते नहीं बनता उसको, ये जिदि उसको कोई ले जाए दाउ को चले धर बै लेकिन रहना लाला के पास, कहीं जाते हैं अच्छा नहीं लगता उसको, भाई की बिना उसको अच्छा नहीं लगता, दाव पलने के पास से हट जाए, महराज, लाला भी रोदेगा, लाला की भी गाल लाल लाल हो जाते हैं कि मेरा दाव कहां चल गया, इसलिए दोनों एक दूसरे को ही देखते हैं, खेलते हैं, और तब महिया कहते हैं, अच्छा है, यह नहीं जाएगा, यह जाएगा नहीं, दोनों रोजेंगे, इसलिए इसको खड़े रेने, नहीं जाएगा, चल अच्छा है इसके साथ खेल, फिर महिया हसने लगती, इतना ज़्यादा प्रेम इन दोनों का है, कि एक दूसरे को ही द अच्छा नहीं लगता कि चलता नहीं है, वो काता है चल, तल, उठ चल, तो दाओ उसकी पास ही जाकर कभी बैठ जाएगा, कभी खड़ा हो जाएगा, पल ना पकड़ करके, और कोशिच करता है कि पलने में ओभी घुष जाए, लेकिन घुष नहीं पाता है, तो भगतों, जब दाओ बहुत परिशान हो जाता है, तो रोने भी लग जाता है, तो नहीं उठ रहा है, नहीं चल रहा है, तो फिर, फिर हाथ बढ़ाता है अंदर कि उठ जा, जैसे कोशिच कर रहा है दाओ, कि अपनी गोद में ही ले ले लेना चाहता है लाला को, भगतों एक दाओ जी को जो रश प्राप्त हो रहा है, जिस रश की प्यार भरी उपासना में कनाया के साथ भी जुड़े हुए हैं, यह आपको यह अच्छा लगता है, तो आप भी अपने भाव में पलने में लेते हुए लाला के पास खड़े होकर, दाओ की तैसे ही ले सकते हैं, और जब लाला थोड़ा सा बड़ा होता है, मैया उसको पलने से निकाल के बाहर बैठा देती हैं, और दाओ भागता है जोर से, तब कनाय अपने घुटनों के बल सरकना शुरू करता है, और दाओ भागता है जो दरवाजा की जो देहली है ना, चौखत, उस चौखत के बाहर निकल गया, आप तो लाला भी भगा, लाला सोचा हम भी इसी चौखत के बाहर निकल जाएं, लेकिन पहली बाहर वो द्वार की चौखत को पार करने का प्रयास किया है, और किसी किसी प्रकार से चौखत पर चड़ तो गया है, लाला, लेकिन हाथ के बल, पेट के बल, किसी तरह से चड़ा, आधा शरीर पार हुआ, किन्तो अभी उस पार उतर ही नहीं पाया, अब चौखत पर बड़ी असमंजस में पड़ा हुआ, लाला, कि पेट फंस किया है उसका, ना आगे उतर परा ना पीशे जा पारा, कभी हाथ जुकाता है, कभी पैर लटकाता है, बहुत उची है चवकट अभी इसके लिए तो, अब जब कोई बस नहीं चला, तो मोहन उँँ, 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 करने लगा, और वो घर में और बाहर भी देखता जाता है, कोई, अरे उसकी सहायता कोई क्यों नहीं करता, मन में सोच रहा है, अब वो उसका बड़ा भाई आ गया तक तर, दाव दाव करके आ गया, परन्तो दाव घर की ओर खड़े होकर ही मोहन की गोद में लेना चाहता है, और श्याम को आज द्वार चे बाहर जाना, और दाव खड़ा है घर की ओर, अंदर की ओर, और श्याम चाहता है कि घर के बाहर चलू, और दाव तो घर के बाहर नहीं खड अंदर की ओर खड़ा, तो बड़े भाई की ओर देखता है, अभी तो बोल नहीं पाता ने साइधंग से, ने तो बोल देता है कि मुझे बाहर लेकर चलो, तो मंदर क्यों खड़े हो, तो इशारे को समझ लिया, दाव ने लाला का इशारा समझ लिया, तो अच्छा तु बाहर बाहर उतरेगा, बाहर उतरेगा, तो स्वयम द्वार चे बाहर आकर के दाव जी ने हाथ बढ़ाया, और श्याम की दोनों भुजाएं गोद में आ जाने के लिए उठा ली, दोनों भुजाएं, श्याम की, चोटी-चोटी भुजाएं, उठा ली, और कोशिच कर रहा है दा वैसे तो बल नाम है इनका, बल मत्तों बल राम, बल नाम है इनका, लेकिन अभी तो छोटे हैं ना, तो अभी तो दिगंबर सिशू हैं, कपड़ा तक भी नहीं पहिनते हैं, मैया कोई-कपड़ा जरूर कमर विमान देती है, लेकिन ओभी खुल की गिर जाता है, तो अभी ला अब श्याम सुंदर को भुजाओं में कंदे के पास चिपकड़ करके भर लिया और उदर के सहारे पेट के सहारे अपने धिधे उतार रहा है किछी प्रकारों उठा तो पाया नहीं सही रंग से चिपकाया है पेट में और कृष्ण चंदे बड़े भाई की दोनों बड़े भा और चोखट से उतर जाने पर मोहन ने दोक्षन देखा उस चोखट को चोखट से उतरना बहुत बड़ा काम था उस समय आप हलका फुलका काम मत समझे ले ना बहुत बड़ा काम था उस समय चोखट को पार करके उस पार उतरना घर के बार बिना भाई बड़े भाई के उतरन नहीं मुश्किल था, असंभव था, बड़े भाई ने पोरा ताकत लगाया, पेट से चिपकाया, खीचा, तो उस पार जब उतर गया, लाला, तो उतरने के बाद, घूम करके चोख़त को देखा ऐसे, यह, कितना उंचा है यह, आज तो मैंने जैसे कोई पहार पार किया हो जैसे कोई बड़ा उंचा पहार पार किया हो ऐसे लाला देख रहा है चावखाट को भरे कितना उंचा है यह बड़े भाई की ओर देखकर हांसा लाला हांसा बड़े भाई की ओर देखकर और फिर सरकने लगा ये था संभव स्री गृता से दूर खूब दूर भाग जाना चाहता है वो बहुत दूर भाग जाना चाहता है आज तो बहुत दूर और दाव चल रहा है अपने अनुच के पीछे पीछे हो क्योंकि अनुच जो अर्था लाला जो हो तो गुटने के बल भाग रहा है और दाव खड़ा होके चल रहा है और श्याम सुलर पीछे मुड़ु मुड़ करके बार-बार देखता है कि दाव कितनी दूर है मुझसे दूर तो नहीं चला गया कहीं और फिर देखता है उस चौख कि आज तुम्हें चवकत पार करके इतनी दूर आ गया और दाव पीछी पीछी चल रहा है। महरज, इस तरह से ये दोनों भाई जैसे एक दूसरे के सखा हैं, ऐसे आनंग ले रहें। और वो दाव पी कता है, आ चल, आ चल। और नंग धड़ंग दाव ने अपने छोटे भाई के दोनों हाथ पकल लिए। और उसे चलना आप सिखा रहा है। खड़ा हो जाओ, खड़ा हो जाओ। अगुटने के इपल चलेगा, खड़ा हो के चल। और श्याम सुदर बड़ा परसन, हसे दार है लाला, कि आज दाव दोनों हाथ पकड़ लिए। और खड़े हो के चला रहा। अज पते चरन, रखता है कभी दैर कभी अधा, कंपेद लड़कराते 1 अज पते चरन रखता र ale在 mont bars, Ci try to say a तो दाव भी कहां समझ पा रहा है कि कनाई उसकी गती से नहीं चल सकता है, क्योंकि दाव चोटा है ना भी तो लाला ज्यादा चोटा है, दाव उसकी थोड़ा बड़ा है, अब दाव सोच रहा है कि मेरे बराबर क्यों नहीं चलता है, मेरे बराबर क्यों नहीं चलता है, यह तो चली नहीं पा रहा है, लड़ खडाता क्यों है? दाओ कता है, ठीक से चलते से मैं चलता हूं, तो हने एक बार लग भग घसीर्ते हुए आगे को जुके हुए, श्याम को चलना पड़ता है, क्योंकि दाव तो छोड़ता नहीं चलाया रहा है उसको तो श्याम बार-बार आके जुक जाता है और कभी-कभी तो घसिट जाता है फिर भी चलता है क्योंकि दाव थोड़ा अधिक गति से चलता है पुरंत मोहन तो प्रसन इस बात से है कि आज एक नया काम सीख लिया खड़ कर दो चलना कि आज तो चौखत भी पार कर लिया है न अब खड़ खड़ चलना है बहुत बड़ा काम हो गया तो अश्यान सुंदर स्वहम खड़ होने में समर्थ हो गया तो इतना गशीटा है ना खिंचा है लाला को दाव ने कहां खड़ा हो अब खड़ा हो जैसे मैं खड हो गया एक दो डग चलने का प्रयत ने किया वैचे चलने योग नहीं है अभी उसके सुक्मार चरने लेकिन दाव इतना हठी कि नहीं चल जैसे मैं चलता हूं अब तू अपने आप चलेगा गिर्ना मत गिर्ना मत और दूर से खड़ा हो के दाव कर गिर्ना मत दीवाल पकड कर घब खड़ अब दाव के हाथ से अपने हाथ चुड़ाने का प्रयत क्या वैक्रिश्णे और दाव ने हाथ चोड़ दया परण तो कहीं छोटा बहाई गिर्न जाहे चिंता है दाव को सुग man sc byte अब ये दाव तूतली भार्षा में बोलता है गिरना मत गिरना मत अब श्याम हाथ छुडा के खड़ा ओरा दो चन अपने शरीर के भार को संतुलित किया और कहां संतुलित कर पाता थोड़ा डगमगाने लगा एक टीक से चलते का कि इसे चल पाने की प्रसनता में दूसरा डग शिगरता से उठ गया लज से भूम पर लुड़ा गया वो तो लाला को देख करके लुड़कते हुए देखके दाव थोड़ा हंस कर बोला अरे मैं उठाता हूँ दाव पास में और पास में आ गया और ये कनू गिरकर भी हंस रहा है क्योंकि दाव भी हंस रहा था न तो लाला रोया नहीं वो भी हंसने लगा गिरने पर भी दोनों हाथ इसने आगे भूम पर टेक रखें और मुख उपर करके बड़े भाई की ओर देखता है हंस हंस करके और अलकों से घिरा उसका छोटा साय प्रसन्न मुखूँ केस कितने घुगुराले प्यारे हैं उसको देखते करके सखा लोग हंसते हैं ला हाथ दे दाउने दोनों हाथ बढ़ा है तो कहा लाला से ला हाथ दे अपना और शाम अभी भूमी से हाथ उटा नहीं रहा है बड़े भाई की और देख देखकर हसता ही जा रहा है दोनों हाथ भूमी से कृष्ट ने फिर उठाए धीरे से और दाउने उन दोनों हाथों को पकड़ लिया लाला के चोटे-चोटे हाथों को और सहायता दी छोटे भाई को उठने में दाउने सहायता की जिसे उठ जाया है आराम से और शाम सुंदर अब फिर चलने का प्रयत्त करने लगा है और वक्तों जब इस तरह से लाला को चला दिया है दाउने तो उसी समय कोई गोपी उधर से आ गई बोली अच्छा तू चलने लगा है ये कोई आ गई है न गोपी बोली अच्छा तू चलने लगा है और अपने उल्लास को नरोक करके वो सखी हंस करके बोली चलने लगा है चलने लगा और कनाई ने मूग घुमा कर देखा, जट पर फिर बड़े भाई की कंठ में दोनों हाथ डालकर हंस्ता हुआ लिपट गया संकोच से, और एक बारे एक निगा से कोपी को देखा था फिर बड़े भाई को देखने लगा, बड़े भाई से ही लिपट गया, दाव इस प्रकार क कस्मात श्याम के लिपटने से डगमग हो गया, क्योंकि बड़ा जरूर है, लेकिन इतना बड़ा तो नहीं है, इसलिए डगमगा गया हो, और छोटे भाई को दोनों भूजाओं से समेट कर, वो इस्तिर जाने का प्रयाद्न करने लगा, इस तरह से भक्तों ये भाई- ये सखा की तरह से रह रहे हैं, क्योंकि चिरंतन सखा हैं, इसी जहांकी को अपने घुर्दे में रखिया, आगे इस सख्य रस की बात को मैं और सुनाओगा, कैसे सखा सखा की उपासना करता है, ये आप प्रेती भरी उपासना की रस उपासना की लिला श्रमर कर रहे हैं, ब रंतर चिरंतन दीव सखाओं को शीरा दे रहती देश शीरा दे रहती आगे का चरेती पिर आप स्रमुर करेंगे